हेलो, मैं Ajit Kumar competition community YouTube channel पे आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज के अपने इस क्लास में that is subject of agreement के सिक्स्थ लेक्चर में हम लोग subject verb agreement के कुछ नए इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। इसके पहले के पांच वीडियोस में हम लोगों ने subject verb agreement के कई इंपॉर्टेंट रूल्स को पहले ही सीखा है। तो अब जो रिमेनिंग रूल्स एंड कॉन्सेप्ट बचे हैं आज के क्लास में हम लोग उनको सीखने समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आज के क्लास में हम लोग कौन-कौन से रूल्स को पढ़ेंगे, आइए उनका फटाफट एक ग्लिम्स लेते हैं हम लोग और देखते हैं कि आज के क्लास में हम लोग क्या-क्या सीखने जा रहे हैं। तो आज के क्लास में हम लोग जो सीखने जा रहे हैं वो रूल्स यहाँ आपको सामने दिखाई दे रहे हैं। इनमें जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूल्स हैं वो है majority of के साथ वर्ब कैसा होगा, फिर नो के साथ नाउन कैसा होगा और वर्ब कैसा होगा, percentage of के केस में सब्जेक्ट और वर्ब का किस तरीके का एग्रीमेंट होता है, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड यदि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट का रोल प्ले करता है तो उसके साथ वर्ब किस तरीके से एग्री करता है, रेंज ऑफ माउंटेन्स हो तो उसके साथ कैसा वर्ब हम लोग यूज करेंगे, नाउन इन ए पोजीशन के केस में वर्ब कैसा होगा, हाइपोथेटिकल सेंटेंस में कैसा वर्ब यूज किया जाता है, पॉसेसिव केस का यदि किसी सेंटेंस में यूज किया जाता है तो उससे वर्ब किस तरीके से प्रभावित होता है, फिर little और few के साथ कैसा सब्जेक्ट और कैसा वर्ब हम लोग यूज करते हैं। फिर उसके बाद हम लोग सीखेंगे कि कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो आपस में एंड से या किसी और वर्ड से कनेक्टेड हो, बट वो कभी आपस में सिंगुलर होते हैं, कभी प्लूरल होते हैं। कुछ ऐसे नाउन्स भी होते हैं जो हमेशा पेयर में आते हैं। ठीक है, तो इन सारे रूल्स के बारे में हम लोग आज के अपने इस क्लास में सीखने का प्रयास करेंगे विथ एग्जाम्पल्स विथ प्रैक्टिस। ठीक है, तो आज के इस क्लास को स्टार्ट करने के पहले आइए हम लोग पिछले क्लास का एक ग्लिम्स देखते हैं। पिछले क्लास में हमने आपको इनडिफिनिट प्रोनाउन और इंडेफिनिट प्रोनाउन के साथ कैसा वर्ब यूज करते हैं ये हमने आपको सिखाया था। उसके बाद फिर हमने आपको बताया था यदि कोई भी सेंटेंस या क्लॉज किसी भी सेंटेंस के सब्जेक्ट का रोल प्ले करे तो उसके साथ वर्ब कैसा यूज किया जाता है, उसका ये सेंटेंस वाला रूल था। और इसके पहले यहाँ पे ये क्लॉज का रूल था। तो इन दोनों ही रूल्स को हम लोगों ने एक साथ पढ़ा था। फिर हमने आपको इसके पहले बताया था कि यदि टू प्लस वी वन या वर्ब की फोर्थ फॉर्म किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट का रोल प्ले करे तो इसके साथ वर्ब कैसा होता है। तो ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म है और इसके पहले यहाँ पे ये टू प्लस वी वन का रूल हम लोगों ने पढ़ा था। और फिर इसके पहले हम लोगों ने सब्जेक्ट ऑफ स्टडी के बारे में पढ़ा था, सब्जेक्ट ऑफ स्टडी के साथ हम लोग कैसा वर्ब यूज़ करते हैं। और फिर इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि डेमोन्स्ट्रेटिव के साथ किस तरीके का सब्जेक्ट और वर्ब यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये था हमारा पिछले क्लास का ग्लिम्स। अब इसके बाद हम लोग चलते हैं आज के अपने क्लास में, और आज के अपने क्लास में हम लोग सबसे पहले रूल से पढ़ना शुरू करते हैं majority of से। किसे? majority of से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं।
तो आज का हमारा जो पहला रूल है वो है majority of प्लस वर्ब। अब इसके साथ हम लोग देखें और सीखें कि किस तरीके का हम लोग वर्ब यूज करते हैं, इसके साथ सब्जेक्ट कैसा यूज किया जाता है, वर्ब कैसा यूज किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सीखना शुरू करें the majority. Majority के पहले अ लगे द लगे, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेजॉरिटी के साथ यदि यहाँ पे ऑफ लगा हुआ हो तो इसके बाद इस majority of के बाद यदि यहाँ पे कोई नाउन आएगा, दैट इज कोई सब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन आएगा, तो ये रहेगा प्लूरल, पीसीएन यानी प्लूरल काउंटेबल नाउन, ठीक है। और तब इसके साथ यहाँ जो हम लोग वर्ब यूज करते हैं वो वर्ब यूज करते हैं प्लूरल, पीवी यानी प्लूरल वर्ब, ठीक है। लेकिन इनका अगला रूल और कॉन्सेप्ट क्या है, आइए उनको भी हम लोग देखते चले। अगला रूल है कि यदि आर्टिकल ए लगा हो या द लगा हो, ठीक है, ये majority of लिखा हुआ हो, ठीक है, या केवल मेजॉरिटी भी यूज किया गया हो, इस मेजॉरिटी का यूज यदि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट के रूप में किया गया हो, इस बात को ठीक से समझिए, ध्यान से समझिए, एकदम कूल होके समझिए। यदि किसी भी सेंटेंस में मेजॉरिटी वर्ड का यूज उस सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में किया गया हो तो हमें चेक करना होगा कि इस मेजॉरिटी का यूज उस सेंटेंस में किस फॉर्म में किया गया है। यदि इसका यूज सिंगुलर रेफरेंस में किया गया होगा तो हम लोग इसको मानेंगे सिंगुलर, और इसका यूज यदि सेंटेंस में प्लूरल सेंस में किया गया होगा तो हम लोग इसी के साथ यूज करेंगे प्लूरल वर्ब, ठीक है। तो इसको ठीक से समझिए, यदि इसका यूज सिंगुलर फॉर्म में किया गया हो या सिंगुलर रेफरेंस में किया गया हो तो इसके बाद आने वाला यहाँ जो वर्ब होगा ये वर्ब भी लिखा जाएगा सिंगुलर, और इसका यूज यदि सेंटेंस में प्लूरल रेफरेंस में किया गया हो तो फिर इसके साथ हम लोग वर्ब भी यूज करेंगे प्लूरल। अब यहाँ से आपका कंफ्यूजन शुरू होता है, सर ये कैसे हो रहा है? आप याद कीजिए, हमने subject verb agreement के पिछले क्लासेस में एक रूल बताया था कि कुछ ऐसे कलेक्टिव नाउन होते हैं जो कभी आपस में यूनाइटेड होते हैं और कभी आपस में डिवाइडेड होते हैं, ठीक है। उस रेफरेंस में हमने आपको बताया था, या आपने जो बचपन से पढ़ा है उसमें सबसे आसान सा एग्जाम्पल था आपका ज्यूरी का, गवर्नमेंट, कमेटी, अलायंस, ठीक है। ऐसे कोई भी चीज हो सकती है, ठीक है। तो ये सिंगुलर फॉर्म में यूज किया गया है या प्लूरल फॉर्म में यूज किया गया, इसका क्लू आपको गिवन सेंटेंस में ही मिल जाता है और उसी के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे वर्ब यूज करेंगे, ठीक है। तो या तो आप सेंटेंस के अंडरस्टैंडिंग मीनिंग के अकॉर्डिंग समझ लें, या नहीं तो आप उसके क्लू को पकड़ लें। जैसे जिस सेंटेंस में मेजोरिटी वर्ड का यूज किया गया उस सेंटेंस में आगे चल के दे या दे फैमिली का यूज किया गया, दे फैमिली मतलब दे, देयर, देयर्स, देम, ठीक है, T H E Y they, their, theirs, them, उसका यदि यूज़ किया गया हो तो हम लोग इसी को प्लूरल मानेंगे। वी फैमिली का यूज़ किया गया हो, यू फैमिली का यूज़ किया गया हो तो हम लोग उसी को मानेंगे प्लूरल, वर्ब देंगे प्लूरल, ठीक है। लेकिन उसमें यदि आगे चल के it family, I T it family का यूज़ किया गया हो, इट, इट्स, इट, इस फैमिली का यूज़ किया गया हो तो हम लोग इसी को मान लेंगे सिंगुलर और इसके साथ वर्ब यूज़ करेंगे सिंगुलर। बात समझ में आ रही है? चलिए तो अब इनका एक एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग और एग्जाम्पल में देखने का प्रयास करें। द मेजॉरिटी, द मेजॉरिटी, अब यहाँ पे आप वर्ब सेलेक्ट करेंगे, वांट हम लिखें या वांट्स को लिखें, ठीक है, ये हम आपके लिए यहाँ पे दे रहे हैं। The majority want oblique wants change, change, change in new, new farm bill, so, so they are protesting, so they are protesting, ठीक है। एक और एग्जांपल लेते हैं हम लोग, the majority, the majority is oblique are against, against this new farm bill, ठीक है। एक और एग्जांपल लेते हैं, the majority, the majority of farmers, farmers are oblique is protesting, protesting near, near Delhi against, against new farm bill. अब इन तीनों ही सेंटेंसेस को आप ध्यान से देखिए और फिर हम लोग इसमें समझते चलेंगे कि इसमें किस तरीके का एरर क्रिएट हो रहा है, कैसा एरर पूछा जाता है और हम लोग कब इसके साथ किस तरीके का वर्ब यूज करते हैं, ठीक है। तो आइए इनको हम लोग समझना शुरू करें। सबसे पहले यहाँ देखिए ये majority of दिखाई दिया, majority of के बाद देखिए ये नाउन आया। अब ये नाउन कैसा है, पी सी एन यानी प्लूरल काउंटेबल नाउन है। ये काउंटेबल होगा तो ये रहेगा प्लूरल। और हमने अभी अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया द majority of के बाद यदि कोई नाउन आए वो काउंटेबल हो तो रहेगा प्लूरल, वो लेगा प्लूरल, ठीक है। तो ये चूंकि काउंटेबल है इसलिए ये रहेगा प्लूरल और इसके साथ वर्ब कैसा यूज करेंगे तो प्लूरल, दैट इज हमारा आंसर क्या बनेगा, आर। इसको क्या करें हम लोग, कैंसिल कर दें।
ठीक है, ये काफी आसान था। नेक्स्ट अगले में चले, the majority against this new farm bill. Majority मतलब सबको एज अ होल लिया जा रहा है, ठीक है, जैसे कंट्री एज अ होल या कंट्री के फ्रेगमेंटेड पार्ट, ठीक है, जैसे जो नया फार्म बिल आया था, जो किसानों का नया रूल आया था, ठीक है, मोदी जी के द्वारा जो लाया गया था, तो उसके सपोर्ट में भी आपने सुना होगा कहीं कहीं पे किसान उसके सपोर्ट में खड़े हो रहे थे, ठीक है, जैसे एमपी के या कुछ और भारत के अलग-अलग जगहों के, ठीक है, तो कुछ लोग सपोर्ट में थे, लेकिन बहुसंख्यक लोग किसमें थे, अगेंस्ट में थे, इसीलिए उस रूल को रिपील कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया, ठीक है। तो अब जरा देखिए द मेजोरिटी आर, अब मान लीजिए यहाँ पे आपको नहीं समझ में आता, ठीक है, थोड़ी देर के लिए मान लीजिए ऊपर वाले में जरा देखिए हम लोग, द मेजोरिटी वांट होगा या वांट्स होगा change in new farm bill, so they, अब देखिए यहाँ पे क्या मिल गया, दे मिल गया, दे मिल गया मतलब अब इसको हमें कैसा मानना है, इसी मेजोरिटी को कैसा मानेंगे हम लोग, प्लूरल, वर्ब कैसा देंगे, प्लूरल, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, वांट, वांट्स कैसा हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। अब इसमें देखिए हमें ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, मतलब ये पूरा एक्युमुलेटेड भीड़ है, ऐसा प्लूरल होने का इसमें कहीं कोई क्लू नहीं मिल रहा है, तो हम लोग इसको क्या मान लेंगे, सिंगुलर, ठीक है। तो इसके साथ हम लोग कैसा वर्ब यूज करेंगे, सिंगुलर, तो हमारा आंसर बनेगा इज, यहाँ पे आर क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये majority of का जो रूल था, मेजोरिटी पे बेस्ड जो subject verb agreement का रूल था, ये आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब इसके आगे चलते हैं हम लोग और कुछ और नए रूल्स को सीखना शुरू करते हैं। तो देखें हमारा अगला रूल क्या है, और अगले रूल की तरफ चलने के पहले इस रूल्स पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते चले। तो आइए फटाफट इनका स्क्रीनशॉट लेते हैं हम लोग, और स्क्रीनशॉट लेके इसको एक बार खुद से बनाइए, बना के हम सब लोग यहाँ पे साथ में बोर्ड पे डिस्कस करेंगे। तो आशा करते हैं कि अब तक आपने इनका स्क्रीनशॉट लेके या वीडियो को पॉज करके आप इनको एक बार ट्राई ज़रूर कर चुके होंगे। तो अब आइए हम लोग साथ साथ में यहाँ पे इनको डिस्कस करते हैं। पहले क्वेश्चन में देखें the majority of मिला हमें, majority of के बाद क्या मिला, सक्सेसफुल कैंडिडेट्स। देखें ये प्लूरल हो गया, पी सी एन हो गया, वर्ब कैसा लेगा, प्लूरल, तो ये देखिए वर्ब कैसा है, प्लूरल, तो ये पार्ट भी करेक्ट और ये पार्ट भी करेक्ट, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, option number D. That is question number one का हमारा आंसर क्या बनेगा, option number D, no error, ठीक है। नेक्स्ट बोर्ड को क्लीन करते हुए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अब majority of, देखिए यहाँ द लगा हुआ था, यहाँ अ लगा हुआ है, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Majority of Japanese workers, अब ये देखिए जो वर्कर हैं ये काउंटेबल हैं, इसलिए ये है प्लूरल, ये पार्ट करेक्ट हो गया। अब ये देखिए प्लान, तो सबसे पहले हमने आपको बताया था कि majority of के बाद आने वाला नाउन जैसा रहेगा, मतलब यदि ये काउंटेबल होगा तो रहेगा प्लूरल और वर्ब लेगा प्लूरल। तो ये देखिए प्लान, ठीक है, प्लान में हम यदि यहाँ पे एस लगा दें तो ये एस का पार्ट क्या हो जाएगा, एरर का पार्ट बनेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से। तो इस क्वेश्चन में ये जो नाउन का पार्ट था ये था पीसीएन, ये करेक्ट था, और ये जो वर्ब का पार्ट था ये भी करेक्ट था। तो that is question number two का आंसर भी हमारा क्या बना, इसका भी आंसर बनता है हमारा option number D, that is no error, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन नंबर थ्री में देखें, I have no strong opinion about the matter so whatever the majority thinks. देखिए द मेजोरिटी यहाँ पे है ये वर्ब थिंक्स, तो थिंक्स को हम थोड़ा क्लियर करते चलें। ये मेजोरिटी और ये है वर्ब इज गुड। तो सबसे पहले मेजोरिटी का यूज कर लिया गया यहाँ पे सब्जेक्ट के रूप में। अब ये सब्जेक्ट के रूप में काम कर लिया। अब इसके आगे जरा पढ़ के देखिए हम लोग, आगे कहीं कोई क्लू नहीं है तो हम लोग सिंपली इसको मानेंगे सिंगुलर, वर्ब देंगे सिंगुलर, तो ये पार्ट तो करेक्ट हो गया। अब इस इज का सब्जेक्ट क्या है, इस इज का सब्जेक्ट क्या है, आइए हम लोग इसको देखते हैं। I have no strong opinion about the matter, मतलब हमारे पास, मेरे पास इस मैटर के बारे में कोई स्ट्रॉन्ग ओपिनियन नहीं है। So whatever the majority thinks, इसलिए जो कुछ भी मेजोरिटी बहुसंख्यक जो कुछ भी इसके बारे में सोचती है इज गुड, वो अच्छा है, इज ओके, और वही ओके है विथ मी, मेरे अकॉर्डिंग, मेरे अकॉर्डिंग मेरे लिए वही सही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए whatever the majority thinks, यहाँ से लेके यहाँ तक, या सो को भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। वॉट एवर से लेके मेजोरिटी थिंग्स, ये पूरा का पूरा इसका सब्जेक्ट है और वही पूरा का पूरा इसका भी सब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा वर्ब का कहानी था, तो ये वर्ब भी सही है, क्योंकि हमने आपको पिछले क्लास में ही बताया था कि यदि किसी भी सेंटेंस में कोई भी क्लॉज या सेंटेंस उस सेंटेंस के सब्जेक्ट का रोल प्ले कर रहा हो तो उसको हम लोग मानते हैं सिंगुलर और वर्ब देते हैं उसके साथ सिंगुलर, ठीक है, जिसका एक ग्लिम्स अभी अभी थोड़ी देर पहले भी हमने आपको दिखाया था, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ से आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब इस क्वेश्चन में जरा हम लोग देखें द majority of, फिर देखें द majority of अमेरिकन्स। अब ये देखिए अमेरिका वालों की बात की जा रही है, तो अमेरिका वाले काउंटेबल हैं, ये पीसीएन आ गया, पीसीएन आ गया तो वो अब कैसा लेगा, प्लूरल लेगा। तो यहाँ पे इसकी जगह हम क्या यूज करेंगे, इसकी जगह यूज करेंगे आर का। क्लियर। तो इस तरीके से आपके एग्जाम में majority of के रूल पे बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम लोग यहाँ से आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट रूल की तरफ। अब अगला रूल है हमारा कि ऐसे नाउन जो पेयर में यूज किए जाते हैं और ऐसे नाउन कभी सिंगुलर कभी प्लूरल होने का रेफरेंस देते हैं। जैसे हम लोग यूज करते हैं bread and butter, bread and jam, ठीक है। सबसे आसान सा एग्जाम्पल जो हम लोग बचपन से पढ़ते आए हैं, तो उसमें हम लोगों ने पढ़ा था राइस एंड करी। तो आइए इस सारे कंफ्यूजन को अभी के अभी हमेशा के लिए हम लोग ख़त्म करने का प्रयास करते हैं। आपने बचपन से जो पढ़ा था उसमें कुछ पॉपुलर एग्जाम्पल वही हम लेते हैं, राइस एंड करी, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल ले लें, ब्रेड एंड बटर, ठीक है। अब ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं जिनके बारे में आपने बचपन से सीखा है और इसके बारे में हम लोग को बताया ये गया था कि ये कुछ ऐसे नाउन हैं जो हमेशा पेयर में आते हैं, जो हमेशा साथ साथ यूज किए जाते हैं और चूंकि ये हमेशा एक साथ आते हैं, इनका यूज एक साथ किया जाता है, इसलिए इनको हमेशा मानते हैं सिंगुलर और इनके साथ वर्ब हम लोग यूज करते हैं सिंगुलर, ठीक है। बट ऐसा नहीं है, इतना आसान होता तो आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे ही नहीं जाते, ठीक है। तो इनका क्या कॉन्सेप्ट है इसको ज़रा ठीक से समझिए। हम इस कड़ी में थोड़ा सा इसको और आगे ले चलते हैं, ब्रेड एंड जैम। अब देखिए हम सब लोग बचपन से ब्रेड एंड जैम खाते रहे हैं, अभी भी खाते हैं, ठीक है। अब देखिए है क्या कि ब्रेड एंड जैम यदि आप एक साथ यूज करते हैं, ठीक है, सेंटेंस से इसका रेफरेंस मिलेगा, सेंटेंस में इसका क्लू गिवन होगा कि इसको यदि एक साथ यूज करने की बात की जा रही है तो हम लोग इसी को मानेंगे सिंगुलर। यदि एक साथ यूज होने का सेंस एक्सप्रेस होगा तो ऐसे कंडीशन में हम लोग इन्हीं को मानते हैं सिंगुलर और इनके साथ वर्ब यूज करते हैं सिंगुलर, ठीक है। बात समझ में आ रही है। लेकिन यदि इनको एक साथ यूज करने का सेंस उस सेंटेंस में एक्सप्रेस नहीं हो रहा हो तो ऐसे केस में हम लोग इन्हीं को मानेंगे प्लूरल। अब बात कुछ समझ में आई नहीं, हम कुछ एग्जाम्पल देते हैं। जैसे मान लीजिए हम लोगों को ब्रेड एंड जैम खाना हो, तो जैसे मान लीजिए मेरा फेवरेट, अ, ब्रेकफास्ट हो ब्रेड एंड जैम, तो मान लीजिए आज हमारे घर में जितना भी ब्रेड और जैम था वो सब खत्म हो गया, ठीक है, एंडिंग हो गया उसका। तो अब स्टॉक चूँकि ख़त्म हो चुका है तो नेक्स्ट डे के लिए आज शाम तक में मुझे कहीं ना कहीं इसको ख़रीदना होगा। मान लीजिए कि हम किसी शॉप पे जाते हैं, ठीक है, और हम जाके वहाँ कहते हैं भैया ब्रेड एंड जैम है क्या, ठीक है, ब्रेड एंड जैम है क्या। तो यदि उस दुकानदार के पास है तो वो दुकानदार क्या कहेगा, हाँ है।
और अब आप याद कीजिए, हम यदि कहते हैं कि ठीक है ब्रेड और जैम का एक एक जो पाउच है वो दे दीजिए या एक एक पैकेट हमें दे दीजिए, ठीक है, जिस किसी भी फॉर्मेट में हम लोग खरीदते हों। क्लियर है? अब ज़रा ध्यान दीजिए, तो वो जो दुकानदार हम लोगों को देगा वो दोनों कंबाइंड करके देगा, मतलब ब्रेड में जैम मिक्स करके हमें देगा या ब्रेड और जैम दोनों अलग-अलग देगा। अब चूंकि वो दोनों अलग-अलग देगा या अलग-अलग बेचता है, हम लोग खरीदते भी अलग-अलग हैं, ऐसे सारे सेंस में इसी को हम लोग मानेंगे प्लूरल और वो अब देंगे प्लूरल। ठीक है, लेकिन हम कहें कि bread and jam is my favourite breakfast, तो ब्रेकफास्ट के रूप में इन दोनों को कोई अलग-अलग यूज़ करेगा या कंबाइन करके। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो जहाँ कहीं भी कंबाइंड होने का सेंस एक्सप्रेस होगा इसी को मानते हैं सिंगुलर, वो अब देते हैं इसके साथ सिंगुलर। ठीक है, इसको ठीक से समझ लीजिए। लेकिन दुकानदार के बारे में हम कहें, मान लीजिए हम कोई किराना दुकान चलाते हैं और हमें इस बात का ऐड करना हो कि हमारे दुकान में ब्रेड और जैम बिकता है या ब्रेड एंड बटर बिकता है, तो हम क्या बोलेंगे? ब्रेड एंड जैम या bread and jam, sorry bread and butter is sold here. यहाँ ब्रेड और जैम मिलता है, ब्रेड या बटर मिलता है। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके का सेंस हम लोगों को एक्सप्रेस करना होता है और इस तरीके के सेंस से इस बात का पता चलता है कि हमें इसको कब सिंगुलर मानना है और कब प्लूरल मानना है। ठीक है, इनके अलावा यदि आपको रट कर ही पढ़ना हो तो रट कर ऐसे आप पढ़ते आए हैं, rice and curry, bread and butter, bread and jam, और ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड हैं जिनका एक साथ जनरली यूज किया जाता है और उस सेंस में इनको सिंगुलर माना जाता है। जैसे कुछ और वर्ड हैं जो हम अभी आपको बोर्ड पे लिख के दिखा रहे हैं, तो आप इनको भी याद रखेंगे, इनको भी थोड़ा ध्यान में रखने का प्रयास करेंगे। जैसे crown and glory, crown and glory, जैसे राइस एंड करी, जैसे ब्रेड एंड बटर, जैसे हॉर्स, हॉर्स एंड बगी, जैसे हॉर्स एंड कैरेज, जैसे age and experience, age and experience, जैसे सोडा, सोडा एंड लाइम, ठीक है, जैसे सोडा एंड लाइम, जैसे सोडा एंड विस्की, soda and whisky. और इसी तरीके के बहुत सारे वर्ड हैं जैसे sum and substance, sum and substance, slow and slow and steady. तो इस तरीके के ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जो एक साथ यूज किए जाते हैं और ये कंबाइंड सेंस को एक्सप्रेस करते हैं। आप इनका ध्यान रखेंगे, ये सब ऐसे वर्ड हैं जो बार-बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप इनका ध्यान रखेंगे, जैसे इनोसेंस एंड प्लेफुलनेस, ठीक है, सक्सेस एंड फेलियर, ठीक है। ये सब कुछ ऐसे वर्ड हैं जो जनरली बार-बार आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। और जहां कहीं भी ये आपको दिखाई दे, आप सिंपली उस सेंटेंस में चेक कर लीजिएगा कि इनका यूज़ अलग हो, अलग सेंस में किया जा रहा है या कंबाइंड वाले सेंस में किया जा रहा है। तो नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट केस में, एटलीस्ट 90% केस में आपके एग्जाम में इनसे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनमें इनका यूज़ कंबाइंड वाले फॉर्म में किया जाता है। इसीलिए आप सबको बचपन से ये सिखाया गया, पढ़ाया गया, अभी भी आपको यही सिखाया जाता है कि चूंकि ये कंबाइंड यूज़ किए जाते हैं, एक साथ यूज किए जाते हैं, इसलिए इनको मानना है सिंगुलर, वर्ब देना है सिंगुलर, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ के बाद हम लोग चलते हैं स्लाइड में, और स्लाइड में आके इन रूल्स पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो आइए फटाफट, ये कुछ क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं, इनका फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लें और जल्दी से इनको एक बार खुद से सॉल्व करने का प्रयास करें। उसके बाद हम लोग इनको सॉल्व करने का यहीं पे बोर्ड पे साथ-साथ प्रयास करेंगे। तो आइए आशा करते हैं अब तक आप इसको खुद से एक बार ट्राई कर चुके होंगे। अब साथ साथ हम लोग यहाँ पे इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। जैसे यहाँ देखिए ब्रेड एंड बटर, फिर देखिए ये देखिए पॉवर्टी एंड डेवलपमेंट, गरीबी और विकास दोनों एक साथ चलता है। Ebb and flow, ebb and tide, ये देखिए ड्रिंकिंग एंड ड्राइविंग, ये सब पेयर में यूज होते हैं ऐसे ही, ठीक है। अब जरा देखिए हम कहें कि drinking and driving are two different things, तो ड्रिंकिंग शराब पीना, ड्राइविंग करना, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। लेकिन शराब पी के गाड़ी चलाएंगे मतलब दोनों आप एक साथ करेंगे, ठीक है, दोनों क्या हो रहा है, कंबाइंड हो रहा है। तो शराब पी के गाड़ी चलाएंगे, या कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो हाईवेज वगैरह पे जाते हैं, एक्सप्रेसवेज वगैरह पे जाते हैं और वहाँ पे जाके पी भी रहे हैं एक हाथ से और एक हाथ से ड्राइविंग भी कर रहे हैं। तो इस तरीके की एक्टिविटी यदि कोई करता है तो वो जानलेवा है, वो हार्मफुल है, उसके कारण एक्सीडेंट होता है। तो जब ये कंबाइंड सेंस एक्सप्रेस करता है, फिर से इसको मानेंगे हम लोग सिंगुलर, वर्ब देंगे सिंगुलर। लेकिन ड्रिंकिंग एंड ड्राइविंग दोनों का एक्सपीरियंस अलग-अलग है, ठीक है, ड्रिंकिंग का अलग एक्सपीरियंस हो, मान लीजिए कोई बहुत बड़ा शराबी हो, उसको पीने का बहुत तजुर्बा हो, ठीक है, और कोई बहुत बढ़िया ड्राइविंग करता हो तो उसको ड्राइविंग का बहुत बढ़िया तजुर्बा है, एक्सपीरियंस है, ये दोनों चीज़ें अलग-अलग हो जाए, ठीक है। जैसे हम बोले कि drinking and driving are quite different and their experience, their T H E I R, their experience are quite different. अब जरा देखिए हम दोनों को अलग-अलग रेफरेंस में यूज़ कर ले, उस रेफरेंस में इसी को मानेंगे हम लोग प्लूरल और वर्ब यूज़ करेंगे इसके साथ प्लूरल, ठीक है। लेकिन यहाँ जरा सेंटेंस को पढ़ के देखें, are a major cause of accident, accident तभी होगा जब ये दोनों चीज़ें साथ में होगी, तो दोनों चीज़ें साथ में हो रही है, कंबाइंड सेंस एक्सप्रेस कर रहा है, इसलिए यहाँ पे हम लोग वर्ब को कैसा यूज करेंगे, आर की जगह इज। क्लियर है। Next, the ebb and flow of the tides. अब ये देखिए जो टाइड है उसका जो एब एंड फ्लो है, जो अप एंड डाउन, वो उसकी लहरें आती जाती है, तो अप एंड डाउन दोनों कैसा चलता है, साथ साथ, पहले अप होगा फिर तुरंत डाउन हो जाएगा, आर। तो अब देखिए यहाँ पे फिर हमें क्या करना होगा, वर्ब को यूज करना होगा सिंगुलर, ठीक है। बोर्ड को क्लीन कर लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू में चलें, यहाँ पे था ये पॉवर्टी एंड डेवलपमेंट, तो गरीबी और विकास ये दोनों साथ साथ चलता है। अब देखिए हैंड इन हैंड मतलब साथ साथ, तो दोनों साथ साथ चलता है, साथ साथ होने का सेंस एक्सप्रेस कर रहा है, इसलिए उसको मानेंगे सिंगुलर, वर्ब देंगे सिंगुलर। और इस क्वेश्चन नंबर टू में इसके लिए यानी कि पॉवर्टी एंड डेवलपमेंट के लिए जो वर्ब यूज किया गया है वो ऑलरेडी सिंगुलर है, इसलिए इसका आंसर क्या बनेगा, no error. Next question number one में bread and butter is all we want. Bread and butter एक ऐसा चीज़ है जिसको हम सब लोग चाहते हैं, सब लोग पसंद करते हैं, ठीक है। तो अब सब लोग किस रूप में पसंद करेंगे, खाने के रूप में, ठीक है, न कि बेचने के रूप में, घर में ला के रखने के रूप में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग, तो अब इनके बाद यहाँ से आगे चलते हैं अगले रूल की तरफ। यहाँ देखिए और भी ऐसे बहुत सारे हैं, lime and soda, sum and substance, सबके साथ वर्ब वैसा ही यूज़ करना है। आइए इनको भी हम लोग सॉल्व कर ही लें। यहाँ देखिए the sum and substance of this speech were, तो वर की जगह क्या यूज़ कर लें, वॉज। किसी एक ही भाषण का सम एंड सब्सटेंस यानी उसका संक्षेप, उसका कंक्लूजन, ठीक है, एक ही भाषण का है, स्पीचेज नहीं है, तो ये हो गया सिंगुलर, कंबाइंड मीनिंग दे रहा है, सिंगुलर हो गया, वो लेगा singular. Lime and soda is आपके बचपन के रटे रटाए पैटर्न के अकॉर्डिंग देखते के साथ सिंगुलर लगा दीजिए। The sum and substance of the passage is, बचपन वाले कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पे सम एंड सब्सटेंस, तो यहाँ भी दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं, इज लगाएंगे या हैज़ लगाएंगे, एज अंडर। तो the sum and substance of this poem is as under, ठीक है। तो आगे की चीज़ें क्या गिवन है हमें उससे कोई मतलब नहीं होता है, हमें केवल वर्ब से मतलब होता है, तो इनको मान लेंगे सिंगुलर, वर्ब दे देंगे सिंगुलर, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ से आगे चले हम लोग, ये देखिए horse and carriage, milk and eggs. अब बताइए दूध और अंडा ये दोनों साथ साथ यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। तो नहीं किया जाएगा तो इस केस में वर्ब कैसा होगा, आर होगा। फायर एंड वाटर, आग और पानी दोनों साथ साथ होता है क्या, नहीं होता। तो यहाँ डज की जगह क्या करेंगे, डू करेंगे। सक्सेस एंड फेलियर, सफलता और असफलता दोनों साथ साथ चलता है। आप जैसे किसी एग्जाम में अपीयर होते हैं, यदि आपने, अ, सर्टेन, अ, नंबर को अचीव कर लिया तो आप सक्सेसफुल हैं, और आप यदि उसके नीचे आ गए, एक नंबर आपको नीचे मिल गया, उससे एक नंबर कम मिल गया तो आप फेल कर गए। तो सफलता और असफलता दोनों साथ साथ चलती है, ठीक है। तो यहाँ पे डिपेंड्स ये सही होगा, क्लियर है। चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं अपने अगले रूल में। ये देखिए slow and steady, playfulness, innocence and playfulness. Innocence and playfulness क्या होता है भाई? प्लेफुलनेस मतलब शरारत। जैसे हमारे आपके घर में जो छोटे बच्चे होते हैं वो शरारती होते हैं, बट वो जो शरारत करते हैं, वो जो गलती करते हैं, ठीक है, वो अनजानेपन में करता है। वो बच्चा इंटेंशनली आपको परेशान करने के लिए गलती नहीं करता, ठीक है। तो ये दोनों चूंकि साथ साथ चलता है इसलिए वर्ब लेगा सिंगुलर। तो यहाँ देखिए वर्ब ऑलरेडी एग्जिस्ट में सी एस लगा हुआ है, तो इसका आंसर बन जाएगा नो एरर, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसके बाद हम लोग चलते हैं अगले रूल में। ये सबसे आसान सा रूल है जिसको आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। ये कॉन्सेप्ट क्या है भाई? तो ये कॉन्सेप्ट था राम एंड श्याम, राम एंड मोहन, ठीक है। तो राम एंड श्याम क्या हो गए, एक और एक मिलके हो गए दो, दो हो गए। तो अब उनके साथ हम लोग वर्ब कैसा यूज करेंगे, तो वर्ब यूज करेंगे प्लूरल, ठीक है। तो ये बड़ा आसान सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे देखें जैसे हम लोग ज्योति, यहाँ पे देखें ज्योति एंड हिज सिस्टर, तो ज्योति एक थी और ज्योति की बहन, तो अब ये वन और ये वन, तो वन प्लस वन कितने हो गए, टू हो गए। तो जैसे ही one plus one equal to two का सेंस एक्सप्रेस करता है कहीं भी कोई भी नाउन, ठीक है, तो उस कंडीशन में हम लोग उसको मानेंगे प्लूरल और वर्ब यूज करेंगे प्लूरल, तो वॉज की जगह वर। अब वैसे ही देखिए अविनाश एंड शिवम, तो वॉन्ट में जो एस लगा इस एस को क्या करें, रिमूव कर दें। T C S and L N T is, तो एल एन टी इज के साथ हम लोग क्या यूज़ करें, यहाँ पे आर का यूज़ कर लें। फिर देखिए T C S and L T I is, तो इज की जगह क्या यूज़ कर लें, आर का यूज़ कर लें। क्लियर है। नेक्स्ट, ये सबसे आसान सा सेक्शन था आपका। अब इसके बाद अगला रूल हम लोग पढ़ते हैं यहाँ पे little और few के रेफरेंस में। अब देखें कि ये जो little और few का कॉन्सेप्ट है ये क्या है और इनको किस तरीके से आपके एग्जाम में यूज़ करके आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप इनको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले ये few, और ये little. तो little का अपना फैमिली है, few का अपना फैमिली है। जैसे आपने देखा होगा few, a few, the few, the few, ठीक है। और सिमिलरली little का भी होता है अ little और फिर the little. तो little a little the little. इनके अलावा भी कुछ और यूज किया जाता है, जैसे few से ये बना फीवर, ठीक है, little से बना लेस, ठीक है। तो ये फीवर जो है ये few का कॉम्परेटिव डिग्री है, few का कॉम्परेटिव डिग्री, और little का कॉम्परेटिव डिग्री है लेस, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इनका सिंपल सा फंडा है, सिंपल सा फंडा क्या है कि जो पूरा का पूरा little फैमिली है, little का ये जो फैमिली है जिसको हम ग्रीन कलर से यहाँ पे इंडिकेट कर रहे हैं, few फैमिली, ठीक से समझिए कि जो ग्रीन कलर में हमने इंडिकेट किया है ये पूरा का पूरा क्या है, तो ये few फैमिली है। और few फैमिली का यूज जब भी कभी किया जाता है तो काउंटेबल के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? काउंटेबल के लिए किया जाता है। सी एन मतलब काउंटेबल नाउन है, काउंटेबल नाउन के लिए इनका यूज किया जाता है। और इस few फैमिली के बाद आने वाला नाउन और वर्ब सब का सब रहेगा प्लूरल, पीएल फॉर प्लूरल, सब का सब कैसा रहेगा? प्लूरल रहेगा, ठीक है। few फैमिली के बाद आने वाला नाउन और वर्ब सब का सब हमेशा और हमेशा रहेगा प्लूरल। few फैमिली का यूज किया जाता है काउंटेबल नाउन के लिए, और इसके बाद आने वाला सब कुछ कैसा रहेगा? तो प्लूरल रहेगा। लेकिन इसके अपोजिट ये जो little फैमिली है, इस पूरे के पूरे little फैमिली का, जिसमें little और little, the little और little का कॉम्परेटिव लेस, सुपरलेटिव लिस्ट, तो पूरे के पूरे little फैमिली का यूज किया जाता है अनकाउंटेबल नाउन के लिए। यू सी एन बोले तो अनकाउंटेबल नाउन। और इसके बारे में हमने आपको पहले से बता रखा है ये कैसा होता है, सिंगुलर होता है। और इसके साथ वर्ब कैसा यूज करते हैं, तो इसके साथ हम लोग वर्ब यूज करते हैं सिंगुलर, ठीक है, वेरी सिंपल। अब इसके साथ आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, जैसे अब क्वेश्चन पूछेगा few वाटर, ठीक है, यहाँ पे देगा little, little pens, little books. अब जरा देखिए ये क्या था, few है, और इसके बाद क्या आता है, काउंटेबल। यहाँ क्या लिखा है, अनकाउंटेबल। तो जैसे ही आपको यहाँ पे ये वाटर अनकाउंटेबल नाउन के रूप में दिखाई दे, ये जैसे ही यूसीएन दिखाई दे, तो इस few को चेंज कर देंगे हम लोग little में।
ठीक है, यदि अ few रहेगा तो अ little में, the few रहेगा तो the little में। क्लियर। और सिमिलरली ये पेन क्या है, तो ये है काउंटेबल नाउन। तो जैसे ही ये काउंटेबल दिखाई देगा इसके साथ हम लोग little का यूज नहीं करेंगे, इसके साथ यूज करेंगे few का। और फिर वही बात, अगर यहाँ पे अ little लिखा होगा तो अ few का यूज करेंगे, the little लिखा होगा तो the few का यूज करेंगे, अगर लेस लिखा होगा तो few के कॉम्पैरेटिव डिग्री फीवर का यूज करेंगे। क्लियर, कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो अब आइए चलते हैं इनके कुछ क्वेश्चन की तरफ स्लाइड में, और इनके कुछ क्वेश्चन को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। तो ये सारे कुछ क्वेश्चन हैं इनके, इनको आप फटाफट स्क्रीनशॉट लेके खुद से बनाने का प्रयास कीजिए, फिर हम लोग साथ साथ इसको डिस्कस करते हैं। आइए अब इनको हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन में a little of good manner, good manner अच्छा व्यवहार, अच्छा तरीका। जो मैनर है वो कौन सा नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल है, लगा हुआ अ little. वो अब कैसा लेगा, सिंगुलर, तो मेक में क्या करना है, एस लगा दी। नेक्स्ट the little water, ये देखिए the little water, इसका यूज हो रहा है you C N uncountable के लिए, तो ये हो गया सिंगुलर, वर्ब लेगा सिंगुलर, ये पार्ट करेक्ट है, आंसर बन गया नो एरर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या बना था, option number B. Next few boy, तो few के बाद आने वाला सब कुछ कैसा होता है, प्लूरल, तो बॉय की जगह क्या करना होगा, बॉयज लिखना होगा, और फिर यहाँ जो इज लिखा हुआ है इस इज को कन्वर्ट करना होगा आर में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर में देखें अ few बुक्स, ये देखिए अ few आ गया, बुक हो गया काउंटेबल नाउन, इसको होना चाहिए प्लूरल, प्लूरल लिखा हुआ है, ये पार्ट करेक्ट है। वर्ब है, वर्ब को होना चाहिए प्लूरल, ये भी प्लूरल है, ये भी करेक्ट है। तो अ few के बाद आने वाला सब कुछ कैसा होता है, प्लूरल होता है, सब कुछ लिखा कैसा है, प्लूरल, तो सेंटेंस में कोई एरर नहीं, आंसर बनेगा option number D, that is no error. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं, a few amount of money. अब देखिए ये जो अमाउंट ऑफ मनी है, मनी होता है अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल आ गया, इसलिए सिंपली इस few को हम लोग चेंज कर देंगे little में। किस में चेंज करेंगे, little में। तो अब यहाँ the few के जगह क्या हो गया, the little. आगे वर्ब को चेक कर लें, देखिए वर्ब होना चाहिए सिंगुलर, लगा हुआ है सिंगुलर, तो वर्ब के पार्ट में कोई एरर नहीं है, यहाँ पे सब्जेक्ट के पार्ट में एरर था। ठीक है, क्लियर। तो अब इससे आगे निकलते हैं हम लोग अगले रूल की तरफ। देखिए हमारा अगला रूल क्या है। हमारा अगला रूल है कि जो पोल्ट्री है, पोल्ट्री आप जानते ही हैं, poultry, peasantry, people, police, cavalry, cattle, clergy, gentry, folk, vermin, youth. Youth आप समझते ही हैं, युवा लोग।
वर्मिन होता है कीट पतंग, जो फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, जो खेत में फसल होता है उसको नुकसान पहुंचाने वाले। फोक लोकल लोग, जेंट्री कुलीन लोग, संभ्रांत लोग, अमीर लोग, क्लेर्जी पादरियों का समूह, जैसे हिंदू में ब्राह्मण्स होते हैं, इन द सेम क्रिश्चियंस में जो पंडित जी टाइप के लोग होते हैं, जो पुजारी टाइप के लोग होते हैं, उनको बोलते हैं क्लेर्जी। कैटल आप जानते ही हैं, गाय भैंस का जो झुंड होता है उसको बोलते हैं कैटल। लेकिन आप ध्यान रखिए वो ग्रुप एक ही टाइप का होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक ही ग्रुप में गाय बैल भैंस बकरी सब मिला हुआ हो और आप कहिए कि कैटल है ये, तो ऐसा नहीं है, एक ही टाइप का होता है। कैवलरी क्या होता है भाई, घुड़सवार सेना। जैसे आप कोई सीरियल देखते हैं महाभारत रामायण वगैरह वगैरह, ठीक है, तो उसमें युद्ध करने के लिए सबसे आगे जो सेना होती है वो होती है पैदल सेना, इन्फेंट्री बोलते हैं उसको, ठीक है। उसके पीछे होती है घुड़सवार सेना, कैवलरी। पुलिस आप जानते हैं, पीपल जानते हैं, पिजेंट्री किसान वर्ग। ये पिजेंट्री देखिए अभी सिंघू बॉर्डर पे, फिर दिल्ली के आसपास न्यू जो फार्म बिल आया था उसके अगेंस्ट में यही पिजेंट्री आंदोलन कर रही थी। पोल्ट्री आप जानते हैं, आप में से जो भी लोग नॉन वेज खाते हैं, मुर्गा मुर्गी खाते हैं, वो लोग पोल्ट्री को जानते हैं। तो ये सारे के सारे नाउन कैसे होते हैं, प्लूरल होते हैं, और इनके साथ हम लोग वर्ब हमेशा यूज़ करते हैं प्लूरल, ठीक है। तो ये कैसे होते हैं, तो ये होते हैं प्लूरल, और इनके साथ वर्ब कैसा यूज़ करेंगे, प्लूरल। इनका सिंगुलर नहीं होता और इनके साथ सिंगुलर वर्ब यूज़ नहीं किया जाता। इनके लास्ट में ए सी एस भी ऐड नहीं किया जाता, जैसे पोल्ट्री का पोल्ट्रीज नहीं हो सकता, पिजेंट्री पिजेंट्रीज नहीं हो सकता, कैटल्स नहीं हो सकता, वर्मिन्स, यूथ्स, जेंट्रीज, फोक्स, ये सब नहीं हो सकता, इसमें ए सी एस नहीं लगता, इसका आप ध्यान रखेंगे। तो ये कुछ ऐसे नाउन है जिनके लास्ट में ए सी एस नहीं लगता, ये दिखने में सिंगुलर होते हैं बट ये होते हमेशा प्लूरल हैं, और इनके साथ हम लोग कैसा वर्ब यूज़ करेंगे, तो हमेशा और हमेशा प्लूरल वर्ब का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो काफ़ी आसान सा इनका कॉन्सेप्ट था। अब आइए इनके कुछ क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो फटाफट इनको हम लोग सॉल्व करते चले। यहाँ देखिए the gentry, gentry of Punjab wants, wants है तो क्या करें, ऐसे इसका हटा दें। पीपल आर, ठीक है, पीपल के साथ आर लगा हुआ, ये पार्ट करेक्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पुलिस आर, पुलिस के साथ आर सही है। वर्मिन डू, डू लगा हुआ है तो ये भी सही है। यूथ आर, ये भी सही है। दैट इज इसका आंसर क्वेश्चन नंबर फाइव का नो एरर, क्वेश्चन नंबर थ्री का नो एरर, क्वेश्चन नंबर टू का नो एरर, क्वेश्चन नंबर वन का नो एरर और क्वेश्चन नंबर फोर का भी नो एरर, ठीक है। इसमें सारे नो एरर वाले क्वेश्चन थे। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग अगले रूल की तरफ, पेयर ऑफ नाउन्स। ये कुछ ऐसे नाउन हैं जो हमेशा जोड़े में यूज किए जाते हैं, जो हमेशा जोड़े में रहते हैं, जोड़े से अलग नहीं होते। जैसे स्पेक्टेकल्स, चश्मा जो हम लोग यूज़ करते हैं, तो आप ज़रा देखिए चश्मा जो होता है तो आप हम या कोई भी चश्मा पहनता है तो मान लीजिए उसका एक ग्लास हो या एक फ्रेम इस तरीके का सर्कुलर शेप में हो तो दूसरा भी कैसा रहेगा, सर्कुलर शेप में ही होगा। आपने कभी ऐसा नहीं देखा होगा कि एक सर्कुलर शेप में है और दूसरा ऐसे रेक्टेंगुलर शेप में हो। ऐसा कोई गॉगल्स आपको कभी दिखाई नहीं देता, कोई ऐसा स्पेक्स आपको दिखाई नहीं देता, ठीक है। शूज हैं, सॉक्स हैं, टोंग्स हैं, ट्राउजर्स हैं। सबसे अच्छा एग्जाम्पल, सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम सब लोग जो ईयरफोन यूज़ करते हैं, तो ईयरफोन बोलचाल में भले ही बोलते हैं, आपको बोलना होता है हमेशा ईयरफोन्स, हेडफोन्स, ईयरबड्स, ठीक है। बात समझ में आ रही है, एकदम लेटेस्ट आपके डे टू डे लाइफ से जुड़ा हुआ, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये सारे के सारे कैसे होते हैं, हमेशा और हमेशा प्लूरल होते हैं और इनके साथ हमेशा वर्ब यूज किया जाता है प्लूरल। हाँ, कुछ कंडीशन में इनके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज भी किया जाता है। अब वो कौन से कंडीशन है, आइए इनको भी हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। देखिए कौन सा कंडीशन है, जैसे सबसे बढ़िया एग्जांपल जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं वो है आपका शूज़, ठीक है। अब शूज़ के साथ ये सबसे पहले होता कैसा है, प्लूरल, वो अब कैसा लेगा, प्लूरल। लेकिन इनके पहले यदि अ पेयर ऑफ का यूज किया जाए, अ पेयर ऑफ का यूज किया जाए, अ पेयर ऑफ शूज, तो यहाँ पे अब जो वर्ब यूज किया जाएगा ये वर्ब होगा सिंगुलर। क्यों होगा, due to presence of a pair of. लेकिन इसी शूज के पहले, इसी शूज के पहले हम यहाँ पे पेयर्स का यूज कर लें, तो टू हो, थ्री हो, many हो, पेयर्स लग गया, पेयर्स ऑफ लग गया। अब इसके बाद यहाँ जो वर्ब यूज किया जाएगा ये फिर से हो जाएगा प्लूरल। इसमें बस इतना ही एरर पूछा जाता है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। अब आइए चलते हैं हम लोग स्लाइड की तरफ और इन कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो आइए इन सारे क्वेश्चंस को हम लोग फटाफट सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि हम लोगों ने जो सीखा है वो कहाँ तक एप्लीकेबल है। ये देखिए स्पेक्टिकल्स, अब यहाँ इज होगा नहीं होगा, इसके जगह हम क्या यूज़ करेंगे, तो हम यूज़ करेंगे आर का, ठीक है। नेक्स्ट इज योर सीजर्स, तो सीजर है, सीजर के लिए यहाँ पे वर्ब यूज़ किया गया इज, तो इसकी जगह हम क्या यूज़ करेंगे, यूज़ करेंगे आर का। My father gave me a pair of binocular, देखिए अ पेयर ऑफ बाइनोकुलर हमेशा प्लूरल होता है। ये जो नाउन है जो हमेशा पेयर में आते हैं, इनके लास्ट में हमेशा ए सी एस लगा होता है, जैसे स्पेक्टिकल्स, गूगल्स, ग्लासेस, ठीक है, शूज, जैसे ईयरबड्स, ईयरफोन्स वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इनका ए सी एस आप चाह के भी हटा नहीं सकते, और यदि आप इनके लास्ट में जो ए सी एस लगा हो उसको रिमूव कर देंगे तो वो खुद नाउन के पार्ट में एरर बनता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से, अ पेयर ऑफ शूज। देखिए अ पेयर ऑफ शूज तो ठीक है, इसके पहले क्या लग गया, a pair of, a pair of लग गया तो वर्ब कैसा हो जाएगा, वर्ब हो जाएगा सिंगुलर, तो ये हो गया was. Next, he has ruined his eyesight by not using spectacles, ये पार्ट करेक्ट है, इसके आगे कोई वर्ब नहीं है, इसलिए इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। तो ये सब बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट था जिसको हम लोगों को सीखना चाहिए और ये सब हम लोगों को बचपन से आने चाहिए। आता भी है हम में से बहुतों को, कुछ ही लोग हैं जिनको ये रूल नहीं आते शूज वाले। अब इस रूल को हम लोग समझने का प्रयास करें, ये क्या है भाई, अब इनका कॉन्सेप्ट क्या है इसको देखते हैं। देखिए पॉसेसिव केस क्या है, ठीक है। तो होता क्या है कि नाउन का पॉसेसिव केस नहीं होता, प्रोनाउन का पॉसेसिव केस रेडीमेड होता है। जैसे हम लोग ये आई है, आई का यूज करते हैं, माई ये भी पॉसेसिव है और माइन ये भी पॉसेसिव है। आई था सब्जेक्टिव और मी है ऑब्जेक्टिव, ये हम सब लोग जानते हैं। ये दोनों क्या हैं, तो ये दोनों हैं पॉसेसिव केस। अब जैसे कि हम लोगों ने पहले पढ़ा था प्रिंसिपल एंड फादर, जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, कि ऐसे कोई भी दो नाउन जो आपस में एंड से कनेक्टेड हो और आर्टिकल का यूज यदि केवल पहले वाले के साथ किया जाए then the verb will be singular, और आर्टिकल का प्रयोग यदि दोनों के साथ किया जाए then the verb will be plural. ऐसा हम सबों ने पढ़ा है। अब इसके आगे यहाँ हम लोग सीखते हैं कि जैसे यहाँ पे लिखा हुआ हो teacher and friend, same rule यहाँ पे काम करता है, जो आर्टिकल के साथ था वही यहाँ पे। अब हम यदि यहाँ कह दें माई टीचर एंड फ्रेंड, तो हमें यहाँ पे लगाना होगा इज, ठीक है। लेकिन हम यूज करें my teacher, my teacher and my friend, तो इसका मतलब यह है कि टीचर और फ्रेंड दोनों अलग-अलग हैं, टीचर और फ्रेंड दोनों अलग-अलग हैं। तो देखिए यहाँ पे ये दोनों नाउन था, दोनों अलग-अलग नाउन है और आर्ट, सॉरी पॉसेसिव केस का प्रयोग सिर्फ पहले वाले के साथ किया गया तो वर्ब रहेगा सिंगुलर। पॉसेसिव केस का यूज यदि दोनों ही नाउन के साथ अलग-अलग किया जाएगा तो वर्ब रहेगा प्लूरल, ठीक है। बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है, जैसे आर्टिकल के साथ था वैसे ही सेम पॉसेसिव केस के साथ होता है। तो आइए इस रूल पे बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन को देखते हैं और इन क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पे देखें हम लोग क्या हो रहा है हम लोगों के साथ। यहाँ देखिए friend and doctor, possessive case का यूज सिर्फ पहले वाले के साथ किया गया, इसलिए आर को कन्वर्ट करना होगा इज में। नेक्स्ट दूसरे में देखें ये फ्रेंड ये डॉक्टर, पॉसेसिव केस का यूज दोनों के साथ किया गया तो वर्ब कैसा लेगा, प्लूरल, ये पार्ट करेक्ट होगा। नेक्स्ट हस्बैंड डॉक्टर, यहाँ भी हर यहाँ भी हर, यानी कि हस्बैंड और डॉक्टर अलग अलग हैं, तो अलग अलग हैं तो वर्ब कैसा लेगा, प्लूरल, तो इसको क्या बनाते हैं, आर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले, ये देखिए किड्स, ये देखिए स्टूडेंट्स। पॉसेसिव केस किसके साथ? सिर्फ पहले वाले के साथ। तो वर्ब कैसा लेगा? सिंगुलर। तो वर्ब कैसा है? सिंगुलर, करेक्ट है। इसका आंसर बनेगा नो एरर। क्लियर। अब यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग अगले स्लाइड की तरफ और अगले रूल को देखें हम लोग। देखिए ये हाइपोथेटिकल सेंटेंस क्या होता है, सबसे पहले हम लोग इसको सीखें। जैसे हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है, यदि वो एक चिड़िया होता तो उड़ जाता, ठीक है, यदि मैं प्रधानमंत्री होता तो कुछ ऐसा करता, यदि मैं शाहरुख खान होता तो कुछ वैसा करता, यदि मैं दाऊद इब्राहिम होता तो कुछ ऐसा करता, ठीक है। तो इस तरह का जो इमेजिनेशन बच्चों के मन में आता है, हमारे आपके मन में आता है, यदि मैं एक डॉक्टर होता तो अपनी माँ को बचा लेता, ठीक है। ऐसे सेंटेंसेस को, ऐसे काल्पनिक सेंटेंस को जिसकी पूर्ति संभव नहीं हो, मैक्सिमम केस में जिसके फुलफिल होने की संभावना, पूरा होने की संभावना न मात्र की हो, न के बराबर हो या पॉसिबल हो ही नहीं, फिर भी ऐसी कल्पना जो हम लोग करते हैं, इसी को कहते हैं हाइपोथेटिकल सेंटेंस। हिंदी में इसको कहते हैं कोरी कल्पना। क्या कहते हैं? कोरी कल्पना, ठीक है। जैसे आपने गाना सुना था, मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रह गया। यदि मैं राजेश खन्ना होता तो अपने लाइफ का जो पार्ट था उसको कोरा नहीं रखता बल्कि उसको कलरफुल बना देता, वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ऐसे सारे सेंटेंसेस में कोई भी इमेजिनरी सेंटेंस हो, ऐसा कोई भी कोरी कल्पना को एक्सप्रेस करने वाला हाइपोथेटिकल सेंटेंस हो, उसके केस में यदि आपके पास कोई भी पर्सन गिवन हो, I, we, you, he, she, it, they, कोई भी पर्सन गिवन हो, चाहे वो सिंगुलर हो या प्लूरल हो, इन सबों के साथ हम लोग एक ही वर्ब यूज करते हैं और वो वर्ब है वर। किसका यूज करते हैं? वर। यदि वो तुम्हारी जगह होता या होती, इफ सी या ही वर, ठीक है। यदि मैं उसकी जगह होता, इफ आई वर, जबकि पास्ट में हम लोग आई के साथ क्या लगाते हैं? वॉज लगाते हैं, लेकिन यहाँ क्या लगेगा? वर लगेगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो काफ़ी आसान सा रूल है, इसका थोड़ा सा ध्यान आपको रखना है। तो आइए इस रूल पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कि हम लोग इसको बना पाते हैं या नहीं बना पाते हैं। चलिए यहाँ से देखना हम लोग शुरू करें। इफ यू ब्रेक्स, ठीक है, तो इफ यू ब्रेक्स, अब देखिए यहाँ पे ब्रेक्स नहीं होगा, प्लूरल वर्ब होगा। इफ यू ब्रेक्स की जगह ब्रेक। यदि हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज करें तो वर का यूज करते हैं, या सिंपली सिंपल से भाषा में कहें कि ऐसे सारे नंबर्स और पर्सन के साथ हम लोग प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं। पास्ट का इमेजिनेशन दिखाना होता है या पास्ट के रेफरेंस में इमेजिनेशन होता है तो हम लोग वहाँ पे यूज करते हैं वर का, ठीक है।
बात समझ में आ रही है? वॉज का यूज नहीं करते हैं। जैसे यहाँ देखिए I would do this if I was, तो वॉज को किसमें कन्वर्ट करते हैं हम लोग? इसको कन्वर्ट कर देंगे वर में। नेक्स्ट इफ मनप्रीत वॉज, तो वॉज नहीं, यहाँ पे क्या यूज करेंगे? Were. Next if he was, तो वॉज की जगह क्या यूज करेंगे? वर का। इफ आई वॉज, तो वॉज की जगह क्या यूज करेंगे? वर का। ठीक है, वेरी सिंपल, बहुत ही आसान। तो अब यहाँ से भी आगे चलते हैं हम लोग और स्लाइड को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ, noun in a position plus verb. इसके बारे में हमने आपको subject verb agreement के फर्स्ट लेक्चर में ही काफ़ी डिटेल में बताया था, सेकंड में भी उसको रिवाइज करवाया था, आज फिर रिवाइज करवाते हैं। यदि किसी भी नाउन का एपोजिशन हो या उसका कोई डिस्क्राइबिंग एलिमेंट आए तो एपोजिशन या डिस्क्राइबिंग एलिमेंट किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट नहीं होता, बल्कि इस इन एपोजिशन या डिस्क्राइबिंग एलिमेंट का प्रयोग जिस किसी भी नाउन के लिए किया गया होता है वही हमारा सेंटेंस का सब्जेक्ट होता है। और ये जो वर्ब होता है, ये वर्ब और ये जो वर्ब होता है, ये वर्ब इसी के अकॉर्डिंग एग्री करता है। दैट इज वर्ब इस नाउन के अकॉर्डिंग एग्री करेगा, ये प्लूरल तो ये प्लूरल और ये सिंगुलर तो ये सिंगुलर। इस एपोजिशन से या डिस्क्राइबिंग एलिमेंट से वर्ब को कोई लेना देना नहीं होता है। ये बीच का पार्ट जानबूझकर इंटेंशनली आपको कंफ्यूज करने के लिए गिवन होता है। ठीक है, चलिए, तो ये भी काफ़ी आसान सा रूल था जिसको हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। तो अब आइए इन पे बेस्ड हम लोग एक दो क्वेश्चन सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए आई, ये देखिए आई, आई की विशेषता कौन बता रहा है? आई कौन है भाई? धीरज कुमार, इनका परिचय कराया जा रहा है। ठीक है, तो आई क्या है? धीरज कुमार। तो ये हो गया हमारा नाउन और ये क्या हो गया? इन ए पोजीशन। ठीक है, तो आई के अकॉर्डिंग यहाँ वर्ब आएगा, तो आई के अकॉर्डिंग इज नहीं बल्कि यहाँ क्या आएगा? Am. Next she, one of my best friend. अब ये देखिए ये पूरा का पूरा क्या हो गया? डिस्क्राइबिंग एलिमेंट। तो अब यहाँ पे जो वर्ब यूज किया जाएगा वो किसके अकॉर्डिंग होगा? सी के अकॉर्डिंग होगा। तो हैव की जगह क्या यूज करें? हैज का यूज कर लें। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। यू अ वर्स्ट प्लेयर, तुम सबसे घटिया खिलाड़ी हो भाई ऑफ दिस टीम। तो ये पूरा का पूरा क्या डिस्क्राइबिंग एलिमेंट, ये इसको हम लोग कह सकते हैं ए पोजीशन। तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग आएगा? इस यू के अकॉर्डिंग। तो यू के अकॉर्डिंग वर्ब कैसा होगा? यू के अकॉर्डिंग वर्ब होगा have. Next, Honey Singh a singer and lyricist of many hit songs. ये पूरा का पूरा इस हनी सिंह का डिस्क्राइबिंग एलिमेंट हो गया, इन ए पोजीशन हो गया। वर्ब किसके अकॉर्डिंग आएगा? इस हनी सिंह के अकॉर्डिंग। तो हनी सिंह के लिए क्या यूज करेंगे? आर की जगह इसका यूज करेंगे। नेक्स्ट अशोका द ग्रेट, अब इसको तो आप बचपन से जानते हैं, ये इन ए पोजीशन है, तो यहाँ पे वर्ब हो जाएगा सिंगुलर अशोका के अकॉर्डिंग हो गया हैज। क्लियर है? चलते हैं यहाँ से आगे अगले रूल की तरफ, अगले स्लाइड में।
अगला रूल है रेंज ऑफ माउंटेन। जैसे हम लोग जानते हैं हिमालय, तो हिमालय नहीं लिखते बल्कि हिमालयाज लिखते हैं, ठीक है। तो कोई भी रेंज ऑफ माउंटेन हो, किसी भी रेंज ऑफ माउंटेन के नाम के साथ हम लोग वर्ब यूज करते हैं प्लूरल, क्योंकि इनको माना जाता है प्लूरल, उनके लास्ट में एस ई एस लगा हो या नहीं लगा हो, फिर भी उनको मानेंगे हम लोग प्लूरल और उनके साथ वर्ब यूज करते हैं प्लूरल, ठीक है। तो आइए इस रूल पे बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन को देखने का प्रयास करते हैं। ये रहे कुछ क्वेश्चन, जैसे हिमालयाज तो हो गया प्लूरल, वर्ब लेगा प्लूरल, वर्ब करेक्ट है, इसका आंसर बनेगा option number D, no error, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। ये देखिए काराकोरम, ये भी क्या है, रेंज ऑफ माउंटेन है, तो यहाँ पे इज की जगह क्या यूज करेंगे, आर, ठीक है। अब ये देखिए इसके साथ भी, ये भी रेंज ऑफ माउंटेन है, इसके साथ भी हम लोग क्या यूज करेंगे, वर्ब यूज करेंगे प्लूरल, और यहाँ पे ऑलरेडी वर्ब गिवन है प्लूरल, तो इस क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर भी क्या हो गया, नो एरर, ठीक है। अब एक क्वेश्चन बचा हुआ है, क्वेश्चन नंबर टू, इसको भी देखें। आल्प्स, इसके लास्ट में देखें यहाँ पे एस लगा हुआ है, तो वहाँ एस लगा था, यहाँ एस नहीं लगा, यहाँ भी एस नहीं लगा है, तो एस लगे या नहीं लगे, रेंज ऑफ माउंटेन के नाम के साथ हम लोग वर्ब यूज करते हैं प्लूरल। तो फिर से क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ देखिए इसकी जगह क्या यूज करेंगे, आर, तो इस इसकी जगह क्या यूज करना होगा, आर का यूज करना होगा। वेरी सिंपल, बहुत ही आसान था। बोर्ड को क्लीन करें, चलते हैं अगले स्लाइड एंड अगले रूल की तरफ। अब देखिए ये जो वेराइटी है, वेराइटी ऑफ का रूल वैसा ही होता है जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है, a number of the number of. क्या पढ़ा है हम लोगों ने, a number of the number of, ठीक है। तो जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था a number of, जैसे ये देखिए a number of, ठीक है, और सेम इसके इक्विवेलेंट होता है अ वेराइटी, अ वेराइटी ऑफ, दोनों सेम है, दोनों का यूज एक दूसरे की जगह किया जा सकता है। इनके बाद आने वाला जो नाउन होता है वो पीसीएन होता है, और इनके बाद आने वाला वर्ब भी कैसा होता है, प्लूरल होता है, पीवी, ठीक है। लेकिन फिर हम लोगों ने पढ़ा था the number of, the number of ये पढ़े थे, तो the number of की जगह आप यूज कर सकते हैं the variety of, the variety of. इन दोनों का यूज एक दूसरे की जगह किया जा सकता है। फिर इनके साथ कंडीशन वही है कि यहाँ पे यदि कोई काउंटेबल नाउन आएगा तो ये रहेगा प्लूरल, और यदि यहाँ पे कोई अनकाउंटेबल नाउन आएगा तो ये रहेगा सिंगुलर, ठीक है। और फिर यहाँ जो वर्ब आएगा वो इन्हीं के अकॉर्डिंग होगा, दैट इज ये सिंगुलर आएगा तो यहाँ वाला वर्ब सिंगुलर रहेगा, ये प्लूरल रहेगा तो यहाँ वाला वर्ब प्लूरल रहेगा, तो ये प्लूरल और यहाँ पे ये सिंगुलर, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इसी टाइप से हम लोग इसको पढ़ते हैं, तो वेरी सिंपल है। अब चलिए चलते हैं इसके स्लाइड की तरफ, और स्लाइड में इनके कुछ क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने का फटाफट आइए प्रयास करते हैं। तो ये सारे कुछ क्वेश्चन हैं, इनको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। Simply a variety of, a variety of देखा मतलब सब कुछ कैसा रखना है, प्लूरल। तो यहाँ देखिए लेडीज हो गई प्लूरल, अब यहाँ देखिए किड नहीं होगा, यहाँ क्या हो जाएगा किड्स, किड्स वियर, और यहाँ इज की जगह क्या हो जाएगा आर। तो दैट इज इस क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या बनेगा, option number B. Next question number two में देखिए टू ग्रेट अ वेराइटी। अब देखिए यहाँ टू ग्रेट लगा के आपको कंफ्यूज करने का प्रयास किया गया, अ वेराइटी ऑफ, सिंपल सी बात, ऑप्शंस, डिस्ट्रैक्ट, ये भी प्लूरल, ये नाउन है प्लूरल, और ये वर्ब है ये भी प्लूरल। तो इसका आंसर बना no error, option number D. Question number three में चले, द वेराइटी ऑफ, देखिए वेराइटी ऑफ आ गया, वेराइटी ऑफ का पहले क्या लगा है द, यानी कि the number of का रूल। अब बुक है काउंटेबल तो रहेगा प्लूरल, ये है प्लूरल। वर्ब चाहिए इसको सिंगुलर, तो आर की जगह इज। अब फिर से देखिए वाइड वेराइटी ऑफ, तो फिर से अब यदि वेराइटी ऑफ के पहले आपको आर्टिकल ए या द का यूज दिखाई न पड़े तो आप आगे बढ़िए और यहाँ देखिए variety of living things, variety of living things called diversity, ठीक है। तो वेराइटी ऑफ लिविंग थिंग्स ये कैसा है, काउंटेबल है। अब यहाँ वाइड के पहले कुछ दिखाई ना पड़े तो आप इसको सिंपली मानेंगे अ वेराइटी ऑफ, ठीक है। तो ऐसे केस में यहाँ पे आने वाला नाउन और ये वर्ब सबका सब कैसा रहेगा, प्लूरल। और आप फिर से देखिए यहाँ जो वर्ब गिवन है ये ऑलरेडी प्लूरल है, ये जो नाउन गिवन है ये ऑलरेडी प्लूरल है, तो इस क्वेश्चन में हमारा कोई एरर नहीं बनता है, हमारा आंसर बनेगा option number D, that is no error. Next, अब इसके बाद हम लोग चलते हैं अगले रूल की तरफ। अगला रूल है डब्ल्यू एच वर्ड। अब देखिए इनका क्या कॉन्सेप्ट है, इनका क्या रूल है। अब इनका कॉन्सेप्ट ये है कि कोई भी डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव वर्ड, कोई भी डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव वर्ड यदि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट का रोल प्ले करे तो हम लोग इसको मानेंगे सिंगुलर और इसके साथ वर्ब यूज करेंगे सिंगुलर। जैसे who helps you in need, जरूरत के समय में कौन तुम्हारी मदद करता है, मदद करने का काम ये कर रहा है, तो जो मदद करता है उसका नाम यहाँ पे नहीं लिखा गया, उसी के बारे में यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये काम कर रहा है सब्जेक्ट का, और ये जब काम कर रहा है सब्जेक्ट का तो इसी को मानते हैं हम लोग सिंगुलर। क्या मानते हैं, सिंगुलर मानते हैं, और तब इसके साथ वर्ब कैसा यूज करते हैं, सिंगुलर यूज करते हैं। वर्ब यूज कैसा करेंगे, सिंगुलर यूज करेंगे, ठीक है, क्लियर है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो अब इन रूल्स पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग आइए यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और देखें कि इसमें क्या कुछ है।
देखिए हु आर यू, ये सब्जेक्ट है यहाँ पे, तो आर की जगह इज होना चाहिए, लेकिन बोलचाल में यही प्रचलन में है, तो हु आर यू, ठीक है। अब देखिए इसमें चर्चा किसकी हो रही थी, इसकी, तुम कौन हो, ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, ना कि ये हु यहाँ पे सब्जेक्ट है। यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है, तो सब्जेक्ट है यू, इसलिए यहाँ पे ये लगा हुआ है आर, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन गिवन है ये क्वेश्चन बिल्कुल ही करेक्ट है, ना कि हु इज यू करना है, ठीक है। नेक्स्ट हु हैज, अब देखिए हु हैज स्टोलन, किसने चुराया, तो हु के साथ यहाँ क्या यूज कर लिया हम, हैज। नेक्स्ट व्हाट हैपेंस, ये व्हाट यहाँ सब्जेक्ट का रोल प्ले कर रहा है, तो हैपन में एस लग गया, ये भी करेक्ट हो गया। अब देखिए whosoever has money can dance with Deepika, तो जिस किसी भी व्यक्ति के पास पैसा है वो व्यक्ति दीपिका पादुकोण के डांस के साथ डांस कर सकता है, ठीक है। तो अब ये जो डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड था ये काम कर रहा है सब्जेक्ट का, ये है सिंगुलर, इसलिए वर्ब लेगा सिंगुलर, तो इन दोनों की ट्यूनिंग भी करेक्ट है। तो इस क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या बना है, फोर का आंसर बना option number D, that is no error. Question number two का, आ, टू का आंसर भी क्या है, टू का आंसर भी है डी, थ्री का आंसर भी है डी, मतलब ये पूरा का पूरा सेक्शन नो एरर से भरा हुआ है, सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं है। नेक्स्ट, अब आगे बढ़े हम लोग, ऑल both सेवरल। ऑल का मतलब क्या होता है, सब का सब, ठीक है। ऑल का मतलब क्या होता है, सबका सब। both का मतलब दोनों, सेवरल का मतलब कई, अनेक, यानी many, ठीक है। तो इन सब के बाद जो कुछ भी आपको दिखाई दे सबको रखना है प्लूरल। कैसा रखना है, प्लूरल। आपको ऑल में एक कंफ्यूजन मिलेगा, किसमें, ऑल में। अब ऑल में क्या कंफ्यूजन मिलेगा, आइए इनको भी समझते चले हम लोग। सिंपल सी बात है, ऑल का यूज यदि काउंटेबल नाउन के लिए किया जाएगा तो इसी को मानते हैं हम लोग प्लूरल, और तब इसके बाद आने वाला सब कुछ कैसा रहेगा, प्लूरल रहेगा। लेकिन ऑल का यूज यदि अनकाउंटेबल नाउन के लिए किया जाए तो यही माना जाता है सिंगुलर, और तब इस केस में इनके बाद यहाँ जो वर्ब यूज किया जाएगा ये रहेगा सिंगुलर। बात समझ में आ गई। जैसे हम कहें ऑल आर लर्निंग, ठीक है, जैसे स्टूडेंट के रेफरेंस में पूछा जाए कि कितने बच्चे अभी क्लास में प्रेजेंट हैं, हम कहें ऑल आर प्रेजेंट, क्योंकि हमने ऑल का यूज़ किया स्टूडेंट के लिए, स्टूडेंट है काउंटेबल, ठीक है। लेकिन यदि राइस के बारे में पूछा जाए, हम कहें ऑल इज यूज्ड, कुकर में जितना भी राइस था जो भी हमारे दोस्त ने बनाया था सब हम लोगों ने खा लिया, ठीक है, तो ऑल इज यूज्ड। अब देखिए ऑल का यूज राइस के रेफरेंस में, खाने वाले चीज़ के रेफरेंस में किया गया, अनकाउंटेबल हो गया सिंगुलर, वर्ब ले गया सिंगुलर, ठीक है। नेक्स्ट, अब चलिए इनके कुछ स्लाइड की तरफ चलते हैं और इनके क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करने का हम लोग प्रयास करें। देखिए all have done well in the examination. अब एग्जाम में कौन अपीयर होगा भाई? काउंटेबल बच्चे होंगे, स्टूडेंट होंगे, तो ये हो गया प्लूरल, वर्ब लेगा प्लूरल, तो इसका आंसर क्या बन गया? No error. Question number one का आंसर बनेगा हमारा नो एरर। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए ऑल इज वेल, क्या हाल चाल है भाई? सब ठीक ठाक है, तो हाल चाल आपका दिखाई नहीं पड़ता है, वो एब्स्ट्रैक्ट नाम होता है, ठीक है, इसलिए वो रहेगा सिंगुलर, वर्ब लेगा सिंगुलर, ये भी करेक्ट है। अगले क्वेश्चन में देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में there is nothing left in the cooker, cooker में कुछ भी नहीं बचा। ऑल इज यूज्ड, ऑल का यूज किसके लिए हुआ? जो कुकर के अंदर था उसके लिए, ठीक है, न कि कुकर के लिए, कुकर के अंदर जो था उसके लिए। तो कुकर के अंदर जो था वो राइस वगैरह रहा होगा, अनकाउंटेबल नाउन है, सिंगुलर, वर्ब लेगा सिंगुलर, यहाँ वर्ब करेक्ट है, इसका आंसर क्या बना? Option number D. Both are studious, दोनों ही पढ़ाकू हैं, बहुत मेहनती हैं पढ़ाई में, ठीक है, and capable of doing this, तो देखिए बोथ के बाद आने वाला सब कुछ कैसा है? प्लूरल, ठीक है, तो इसका भी आंसर बना no error. Both of us has, तो बोथ के साथ सब कुछ कैसा होता है? प्लूरल, तो हैज को किसमें कन्वर्ट कर दें? हैव में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या बनेगा? Option number B. नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अपने अगले रूल, अगले स्लाइड में। नो, अब इस नो का क्या कॉन्सेप्ट है इसको भी हम लोग फटाफट सीखते चलें। देखिए नो का कॉन्सेप्ट ऐसा है कि नो के बाद आने वाला नाउन जैसा रहेगा वैसा वर्ब लेगा। तो नो के बाद आने वाला नाउन यदि प्लूरल होगा, सॉरी नो के बाद आने वाला नाउन यदि प्लूरल होगा then the verb will be plural, और नो के बाद आने वाला नाउन, नो के बाद आने वाला नाउन यदि सिंगुलर होगा तो इसके साथ वर्ब कैसा लेगा? वर्ब लेगा ये सिंगुलर। कैसा वर्ब लेगा? वर्ब लेगा सिंगुलर। जैसे एक एग्जाम्पल होना चाहिए, एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, नो मैन इज देयर, तो इस इज को क्या करना होगा? इसकी जगह लिखना होगा आर, लेकिन हम यहाँ लिखते हैं नो मैन इज देयर। तो देखिए नो के बाद ये मैन कैसा है? सिंगुलर। वर्ब कैसा लेगा? सिंगुलर। वर्ब है कैसा? सिंगुलर। ये सेंटेंस करेक्ट। बात समझ में आ गए। तो चलिए अब इन रूल्स पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं और उनको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। आइए यहाँ देखिए हम लोग, देखिए नो न्यूज़, तो न्यूज़ कैसा होता है? अनकाउंटेबल और सिंगुलर। तो न्यूज़ सिंगुलर होता है, वर्ब कैसा लेगा? सिंगुलर। तो ये कैंसिल, ये कैंसिल। एवर गुड न्यूज़, कोई भी न्यूज़ हमेशा अच्छा न्यूज़ नहीं होता है, ठीक है, अलग अलग रेफरेंस में वो डिपेंड करता है कि उसको अच्छा माना जाए या बुरा माना जाए। तो हैज कैंसिल हो गया, आंसर क्या बनेगा?
इज। अब देखिए नो के बाद क्या रहा है, गर्ल्स, तो इसलिए ये है प्लूरल, इसलिए ये वर्ब भी होगा प्लूरल, तो वर्ब प्लूरल है, नाउन भी प्लूरल, वर्ब भी प्लूरल। सेंटेंस नंबर टू में, क्वेश्चन नंबर टू में आंसर क्या बनेगा, no error. Next question number three में देखिए no man and no woman. अब देखिए दोनों को एंड से जोड़ दिया गया, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अब कैसा लेगा, सिंगुलर, तो आर की जगह is. No man and no women are, तो ये करेक्ट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग और चलते हैं अगले रूल की तरफ। ये देखिए नाउन में एपोस्ट्रोफी एस लगाओ। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसको थोड़ा ठीक से हम लोग समझते हैं। चलते हैं अपने बोर्ड की तरफ। अब देखिए इनका रूल क्या है। जैसे राहुल गांधी का नाम आपने सुना ही है, तो ये राहुल हो गए एंड प्रियंका, ठीक है। अब इनका कॉन्सेप्ट यह है कि यदि कोई भी दो नाउन एंड से आपस में कनेक्ट हो, कोई भी दो सिंगुलर नाउन यदि आपस में एंड से कनेक्ट हो और एपोस्ट्रोफी एस का यूज सबके साथ अलग-अलग किया जाए, जैसे राहुल गांधी के साथ यहाँ पे एपोस्ट्रोफी एस लगा दें और प्रियंका के साथ यहाँ पे एपोस्ट्रोफी एस लगा दें, ठीक है। तो अब दोनों अलग-अलग बेड पे सोते हैं, ठीक है, दोनों अलग-अलग जगहों पे रहते हैं, ठीक है। प्रियंका गांधी शादीशुदा है, वो अपने हस्बैंड के साथ उसके घर में रहती है, राहुल गांधी अपनी मम्मी के साथ रहते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। लेकिन अब आप जरा ध्यान दीजिए, हम कहें कि इन दोनों की पार्टी क्या है, तो दोनों की पार्टी एक ही है, दोनों की माँ कौन है, एक ही है। तो यदि इनका कंबाइंड पोसेशन दिखाना हो, कैसा दिखाना हो, यदि इनका कंबाइंड पोसेशन दिखाना हो तो आपको यहाँ चाहे जितने भी नाउन लिखने हैं लिख लीजिए, जितना भी नाउन लिखना हो हम लोग लिख लेंगे, जितना भी, जैसे राहुल, जैसे मान लीजिए हम बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के जितने भी, जैसे नरेंद्र मोदी, अमित शाह वगैरह वगैरह जितने पार्टी के लीडर्स हैं, आप सबका नाम लिख लीजिए, ठीक है। और लास्ट में जिसको आप लिखेंगे उसी के साथ हम लोग लगाएंगे एपोस्ट्रोफी एस, तो ये कंबाइंड पोसेशन को एक्सप्रेस करेगा। अब जैसे देखिए राहुल गांधी प्रियंका गांधी, अभी भी आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो हम आपको समझाते हैं। राहुल और प्रियंका दोनों की माँ कैसी है, एक है, तो माँ पे दोनों का कंबाइंड पोसेशन है, ठीक है, दोनों ही बच्चे का समान रूप से अधिकार है, माँ जितनी राहुल की है उतनी ही प्रियंका की भी है, ठीक है। लेकिन दोनों के बैंक बैलेंस की बात करें तो दोनों का बैंक बैलेंस कैसा होगा, अलग-अलग होगा। दोनों का बैंक अकाउंट कैसा होगा, अलग-अलग होगा। भले ही बैंक एक हो सकता है किंतु बैंक का अकाउंट तो अलग-अलग होगा, ठीक है। तो बैंक अकाउंट अलग-अलग है तो उस केस में हम लोग ऊपर वाला यूज करेंगे, और यदि कॉमन है ज्वाइंट अकाउंट हो तो हम लोग नीचे वाला यूज करेंगे। पार्ट एक ही है तो हम लोग नीचे वाला ये वाला फॉर्मेट यूज करेंगे। बात समझ में आ रही है।
चलिए अब इन रूल्स पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं और देखते हैं कि इनके क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में और हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अब यहाँ देखते हैं हम लोग, ये राहुल्स एंड प्रियंकाज, यहाँ पे पोस्ट ऑफिस, यहाँ पे पोस्ट ऑफिस, दोनों में अलग अलग पोस्ट ऑफिस लगा हुआ है, इसलिए इसके साथ वर्ब कैसा आएगा, प्लूरल, ये करेक्ट है। Next Rahul's and Priyanka's mother, अब देखिए माँ एक ही है, दोनों के कंबाइंड पोसेशन है, तो यहाँ पे पोस्ट ऑफिस को हटाना होगा। वर्ब कैसा यूज होगा, सिंगुलर, तो वर्ब करेक्ट है। एरर कहाँ बना, ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम लोग, लालूज एंड मुलायम्स वाइफ, तो लालू की वाइफ अलग है, मुलायम की वाइफ अलग है। अब आप यहाँ चाहें तो वाइफ भी लिख सकते हैं, वाइफ्स भी लिख सकते हैं, बट इन जनरल जो यूज किया जाता है सिंगुलर नाउन ही यूज किया जाता है, ठीक है। और इन दोनों की जो पत्नियां हैं वो पसंद किसको करती हैं, मिस्टर नीतीश को। तो ऐसे केस में यहाँ आने वाला वर्ब कैसा होगा, प्लूरल होगा, तो लव में जो इस लगा है इसको हम लोग हटा देंगे। Next Sita's and Ram's son, Sita और राम दोनों का सन, देखिए पोस्ट ऑफिस कहाँ लगा है, लास्ट में, ठीक है। तो दोनों का कंबाइंड पोसेशन यूज हो रहा है, कंबाइंड होगा इसलिए वर्ब कैसा रहेगा, सिंगुलर। तो ये वर्ब कैसा है, ऑलरेडी करेक्ट है। इसका आंसर क्या बनेगा, option number D, that is no error. Clear. Next अब यहां से हम लोग थोड़ा आगे चलें और चलते हैं अपने नेक्स्ट रूल में। plenty of के बारे में हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, इसलिए इसको डिस्कस करने से हमें कोई फ़ायदा नहीं। plenty of के बारे में हम लोगों ने पहले ही क्लासेस में पढ़ चुका है कि इनके बाद आने वाला सब्जेक्ट जैसा होगा वैसा वर्ब लेगा, वो सिंगुलर होगा। दैट इज ये नाउन यदि सिंगुलर होगा then the verb will be singular, और ये यदि प्लूरल होगा then the verb will be plural. और इनके क्वेश्चंस को भी हम लोगों ने पहले डिस्कस किया है, इसलिए इस रूल से बाहर चलते हैं हम लोग। और अब हम लोग चलते हैं आखिरी रूल की तरफ, percentage of. देखिए percent of का रूल क्या है। अब इसके दो प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं, किस किस फॉर्मेट में दिखाई देता है, इन दोनों के हम लोग चर्चा करें। तो देखिए ये परसेंट लिखा हुआ आपको दिखाई दे, परसेंट ऐसे भी लिखा हुआ दिखाई दे सकता है, और परसेंट ये जो आप मैथ में पढ़ते हैं इस तरीके से भी लिखा हुआ आपको दिखाई दे सकता है। तो यदि परसेंट आपको दिखाई दे या percent of आपको दिखाई दे तो इसके बाद यहाँ जो भी नाउन आएगा ये जैसा रहेगा वैसा वर्ब लेगा। दैट इज़ कि ये यदि प्लूरल होगा तो इसके साथ वर्ब प्लूरल होगा, और ये यदि सिंगुलर होगा तो इसके साथ वर्ब यूज किया जाएगा सिंगुलर। इस बात को आप ठीक से समझिए, ठीक है। लेकिन यदि परसेंटेज का यूज किया गया हो परसेंटेज इस वर्ड का यूज किया गया हो तो इसके लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, एज। परसेंटेज यदि लिखा हुआ हो तो अब इसके बाद नाउन चाहे जैसा आए, वर्ब तो हमेशा और हमेशा रहेगा सिंगुलर। वर्ब कैसा रहेगा इसके साथ, हमेशा और हमेशा सिंगुलर रहेगा। बात समझ में आई? तो इसके साथ बेसिकली यही रूल हम लोग पढ़ते हैं और इसी से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो परसेंट और परसेंटेज का कॉन्सेप्ट ऐसा था, यहाँ आने वाला नाउन सिंगुलर प्लूरल कुछ भी हो सकता है, इससे हमें कोई एतराज़ नहीं है। काउंटेबल भी हो सकता है, अनकाउंटेबल भी हो सकता है। तो ये जो नाउन होगा ये चाहे जैसा भी हो, इससे वर्ब को कोई फर्क नहीं पड़ता, वर्ब हमेशा और हमेशा कैसा रहेगा, सिंगुलर रहेगा। ठीक है, तो आइए इस रूल पे बेस्ड क्वेश्चन को भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो अब आइए इन रूल्स को हम लोग फॉलो करते हुए इन रूल्स पे बेस्ड क्वेश्चन को फटाफट सॉल्व करते चले। तो देखें कि इसमें क्या एरर है। द परसेंटेज, परसेंटेज आ गया, अब कोई मतलब ही नहीं है, वर्ब हमेशा कैसा रखना है, सिंगुलर। तो जैसे ही आपको परसेंटेज दिखाई दे, सीधा और सीधा आप अप्रोच कीजिए वर्ब की तरफ। ठीक है, तो आर की जगह क्या लिखें, इज। नेक्स्ट यहाँ देखिए फिर से हमें क्या दिखाई दे रहा है, percentage of करप्ट पॉलिटिशियंस, तो फिर से आर की जगह हम क्या कर दें, इज। अब देख पा रहे हैं आप यहाँ पे पॉलिटिशियन काउंटेबल नाउन है इसलिए ये प्लूरल है, पर्सन काउंटेबल है इसलिए ये प्लूरल है। ठीक है, यहाँ देखिए द परसेंटेज, फिर से आ गया percentage of सनशाइन। अब ये सनशाइन क्या है भाई, अनकाउंटेबल तो सिंगुलर है, हमें इससे कोई ऐतराज़ नहीं, हम सीधा कहाँ काम करेंगे, वर्ब के सेक्शन में। तो वर्ब को कैसा बना दें, सिंगुलर। ये देखिए परसेंटेज, percentage of फेलियर, हमें कोई मतलब ही नहीं है, परसेंटेज हमें दिखाई दिया, वर्ब हमें कैसा चाहिए, सिंगुलर चाहिए, और वर्ब गिवन कैसा है, सिंगुलर। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, नो एरर। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर में कहीं कोई एरर नहीं है। तो आज के अपने इस वीडियो सेशन से हम आशा करते हैं कि हम लोगों ने आज के इस वीडियो सेशन में जो कुछ भी पढ़ा वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, पहले भी था और आगे भी रहेगा। लेकिन हम आपसे ये चाहते हैं कि अब तक subject verb agreement के छः सेशन में हम लोगों ने जितने भी रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को पढ़ा है, इसको हमने जैसे आपको क्वेश्चन पे यूज़ करना सिखाया है, इसी तरीके का अप्रोच आप खुद को बार-बार वीडियो को देख करके या ऐसे आपको जो संडे को प्रैक्टिस क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है, इनके जो शॉर्ट्स आपको पीडीएफ में प्रोवाइड किए जाते हैं उसका यूज़ करके आप इनको बार-बार रिपीट कीजिए और बार-बार रिपीट करके आप इंग्लिश में खुद को एक्सेल बनाइए, इंग्लिश में खुद को इम्प्रूव कीजिए, सो that कि जितने आसानी से हम यहाँ पे क्वेश्चन को लगा पा रहे हैं, आप इससे भी ज़्यादा आसान तरीके से एग्जाम में जाके क्वेश्चन को सॉल्व करें।
और बाकी बच्चों से आप खुद को डिफरेंट बनाएं। ठीक है, जैसे यदि subject verb agreement से या कॉमन एरर के दो क्वेश्चन आपके CHSL में पूछे जाते हैं तो दो के दो क्वेश्चन सभी परिस्थितियों में आपके सही हो। दो सेंटेंस इंप्रूवमेंट से पूछे जाते हैं वो भी आपके सही हों। ठीक है, फीलर में इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपके सही हों। क्लोज टेस्ट में जो आपके क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं वो भी आपके सही हों। ठीक है, तो इनका यूज़ केवल कॉमन एरर, एरर डिटेक्शन या ग्रामर के सेक्शन में ही नहीं है, बल्कि फिलर में भी है, क्लोज टेस्ट में भी है। आगे हम लोग जब इन सेक्शंस को पढ़ेंगे, दैट इज़ क्लोज सेक्शन को, फीलर्स को पढ़ेंगे, तो वहाँ पे हम लोग देखेंगे कि इन सबों का यूज़ कैसे वहाँ पे किया जाता है। ठीक है, और इनका यूज़ करके भी, दैट इज़ ग्रामर के अप्रोच को यूज़ करके भी क्लोज टेस्ट के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इनको बार-बार सॉल्व करें और आपको जो भी डाउट हो वो हमारे वेबसाइट के डाउट सेशन में जाके आप वहाँ से पूछ सकते हैं और हम सब के सब लोग आपको हेल्प करने का जहाँ तक हो सके प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आखिर में चलते चलते subject verb agreement के लेक्चर को हम लोग यहाँ पे समाप्त करते हुए आखिर में आपसे एक रिक्वेस्ट, एक सजेशन कि आप इसको बार-बार फिर से सॉल्व करें, बार-बार वीडियो को अगेन एंड अगेन देखें और ख़ुद को इम्प्रूव करें। और यदि आपको इससे थोड़ा भी फ़ायदा होता है, ठीक है, यदि आपको लगता है कि जो वीडियो सेशंस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, ठीक है, यदि आपको ये अच्छा लगता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करेंगे। ठीक है, थैंक यू।